लातेहार के चंदवा के निर्माणाधीन एस्सार पावर प्लांट के पास शनिवार की शाम भीषण आग लग गई। आग इतनी भयावह थी कि धीरे धीरे प्लांट के संयंत्रों के पास भी पहुंच गई। हालांकि वहां पर तैनात गार्ड और एस्सार कर्मियों ने तत्परता दिखाते हुए आग को बुझाने की कोशिश की, जिसके बाद चार घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया। जानकारी के मुताबिक प्लांट के बाहर कुछ लोगों ने महुआ चुने को लेकर खरपतवार जलाया था और वही आग धीरे धीरे प्लांट तक पहुंच गया। जमशेदपुर पुलिस ने दो मासूम बेटी, पत्नी और शिक्षिका के हत्यारे को गिरफ्तार किया है। मामले का खुलासा करते हुए पुलिस ने कहा कि आरोपी ने आर्थिक तंगी के कारण इस घटना को अंजाम दिया। वहीं पुलिस ने एक और चौंकाने वाला खुलासा करते हुए कहा कि आरोपी ने शिक्षिका की हत्या कर डेड बॉडी के साथ दुष्कर्म भी किया था। आपको बता दें कि आरोपी दीपक कुमार टाटा स्टील में काम करता था और उसने कदमा स्थित अपने क्वार्टर में घटना को अंजाम दिया। एसएसपी के अनुसार आरोपी ने पूछताछ के दौरान बताया कि घटना को इसलिए अंजाम दिया गया ताकि उसके जेल जाने के बाद परिवार के किसी भी सदस्य को भूखा नहीं रहना पड़े। वहीं उसने शिक्षिका को इसलिए मारा क्योंकि वह शव को देखकर चिल्लाने लगी थी। पुलिस की माने तो आर्थिक तंगी के कारण डिप्रेशन में आकर वो इसने इस पूरे कांड को अंजाम दिया और नशीला दवा भी लेने लगा था। चैत्र नवरात्र का आज छठा दिन है। आज के दिन मां कात्यायनी की पूजा अर्चना की जाती है। मां दुर्गा का छठा स्वरूप मां कात्यायनी, जिन्हें महिषासुर का वध करने वाली महिषासुर मर्दिनी भी कहा जाता है। मान्यता है कि मां कात्यायनी की पूजा करने से कन्याओं को सुयोग्य वर की प्राप्ति होती है और विवाह में आने वाली बाधाएं दूर हो जाती हैं।